बिहार के muzaffarpur से बड़ी खबर सामने आई है, जहां जमीन सर्वे में जमीन के म्यूटेशन को लेकर special vigilance unit ने बड़ी कार्रवाई के तहत muzaffarpur के कुढ़नी ब्लॉक के राजस्व कर्मचारी जसपाल कुमार को 20,000 रिश्वत लेते रंगे हाथ गिरफ्तार किया है। बताया जा रहा है कि जसपाल कुमार की गिरफ्तारी के बाद कुढ़नी ब्लॉक के अंचल अधिकारी की आवास पर भी छापेमारी शुरू कर दी। राजस्व कर्मचारी जसपाल कुमार की गिरफ्तारी के बाद अंचल अधिकारी अनिल कुमार संतोषी की आवास पर special vigilance unit में रेड करने पहुंची। हालांकि करीब 3 घंटे की रेड के बाद अनिल कुमार संतोषी को छोड़ दिया गया। special vigilance unit की छापेमारी के दौरान बड़ी संख्या में स्थानीय लोग इस कार्रवाई के विरोध में सीओ के घर पहुंचे। दावा किया जा रहा है कि इस दौरान कवरेज कर रहे मीडिया कर्मियों पर उन्होंने हमला कर दिया।
समझ में आ रहा है, जाना पीछे है ना, समझ में आ रहा है, समझ में आ रहा है।
आरोप है कि हमला करने वाले ऐसे लोग थे जो सीओ के साथ रहकर ब्लॉक में लोगों से पैसे लेकर काम कराते थे। घटनास्थल पर मौजूद कुछ पत्रकारों को चोट आने की भी खबर है।
अभी मामला प्रकाश में आया है, आप सभी पत्रकार बंधुओं के द्वारा इस संबंध में एक ज्ञापन भी दिया गया है सामूहिक रूप से, और इसमें मैंने ऑलरेडी ग्रामीण एसपी है उनको बोल दिया है, क्योंकि अभी पैक्स का मतदान चल रहा है, लेकिन अभी शीघ्र ही वो 1 से 2 घंटे के अंदर वहाँ पे जाएंगे। जो लोकल डीएसपी हैं अनिमेश ज्ञानी, वो भी वहाँ रहेंगे। पूरे मामले की हम लोग जाँच करेंगे और इसमें जो भी विधि सम्मत कार्रवाई है वो हम लोग करेंगे।
आरोप लगाया गया है कि जब पत्रकारों पर हमला किया जा रहा था तब वहां तुर्की थाना की पुलिस मौजूद थी, लेकिन पुलिस ने हमला कर रहे बदमाशों को रोकने की कोशिश नहीं की।